आज गुजरात में नेरेंद्र मोदी की ताज पुशी चौथी बार मुख्यमंद्री पत्की लेंगे शपत मोदी के शपत ग्राह समारूग लेकर दूरदार तैयारियां बीजेपे के दिगज नेताओं का लगेगा जमावडा लाल ग्रेशन आडवानी और पाड़ी अध्यक्ष गड़करी भी शपत ग्राह समारूग में लेंगे हिस्सा उद्धव ठाकरे भी रहेंगे माजूद मंगलवार को मोदी आफचारिक तॉय पर चुने गए विधायक दल के नेता बैठेट में आरून जेटली भी थे माजूद वेज्यपी श्यासत राज्यों के स्यम्भी शपत ग्राह समारूग में लेंगे हिस्सा नितीश को नहीं भीजा गया निमंत्रण पत्र विल्ले पुलस कॉंस्टिबल मोद में नया विवाद हादसे का चश्मदीद बोला विल्ले पुलस का दावा हलत कॉंस्टिबल सुभाष तुमर को नहीं लगी थी चूट मैं गिरने से वेंटिलेटर तक था सुभाष तुमर के साथ प्रदर्शन वाले दिन की दो तस्वीर आई सामने तस्वीर में सुभाष को संभाले दिख रहा है चश्मदीद योगेंद्र पुलिस में किया था दावा सुभाष के गर्दन च्छाती में लगी थी चोट मंगलवार को पूरे सम्मान के साथ सुभाष कॉंस्टिबल को दी गई विदाई महकमे के आला अधिकारी अंतम संस्कार में पहुंचे दिल्ली गैंग रेप की शुगार लड़की की हालत गंबेर तबियत में अब भी कोई शुधार नहीं गैंग रेप मामले में एक आरूपी अक्षर ठाकुर के आज पहचान परेड पिहाड जेल में होगी ये परेड गैंग रेप मसले पर कॉंग्रेस कोर ग्रूप की बैटेक सुनिया की सरकार को पढ़कार बूलींज दुरुस्त करों सुरक्षा के इंतजाम ताकि भविश्य में ठिकना हो ऐसी वारदार गैंग रेप के इस पर सर्वदिली बैठेक या विशेश्य सत्र नहीं बुलाईगी सरकार कॉंग्रेस कोर ग्रूप का फास्ला कॉंग्रेस कोर ग्रूप की बैठेक में ग्रीह मंत्री शिंदे ने दिया सुनिया को प्रेजिंटेशन बैठेक में शामिल हुए पीम और चिदम बरम शीला देख शेदन दिल्ल पुलिस के खलाफ पर फिर जाहिर के नाराज़गी कहा वी आईपी लोगों की सुरक्षा के बजाए दिल्ली वालों की सुरक्षा पर ध्यांग दे पुलिस सबाज से विए अन्ना अजारें ने मांगी गैंग रेप के आरोफियों के लिए फांसी बोले बलातकारियों के लिए बले सख्व खानून 2727 दिसंबर को प्रार सुना सबागा आयो जन निपीश कुमार ने की लड़कियों को मार्शल आर्ट सिखाने की वकालत बोले आत्मों रक्षा के लिए बहुत जरूरी बेहार में अप्दा की एक लाख लड़कियां ट्रेन गैंगरेप मसले पर बोले बीजेपी की नेता गोपिनात मुंडे कहा दोशियों को बिलनी चाहिए फांसी गैंगरेप केस पर बोले यूपी के मंतरिया आजम खान कहा फांसी नहीं पत्थरों से पीट पीट कर मारे जाएं दोशी दुली गैंगरेप पर चलका बिगबी का दर्द घटना पर जटाया अफसोस कॉंस्टिबल सुभाष तोमर के परीजनों को इनाम में खुद को मिले दिये धाई लाख रुपए गैंग रेप पर बोले राश्टो पती प्रणों मगर्जी कहा पीम ने दिया भरुजा सरगार उठाएगी उच्छित पदम प्रदर्शन कारिये होसे पर रखें खाबू आप यह अससे लगे पोस्टरों में मोधी पी वाइश पेगी साथ देखी तस्वीर बीजेटी प्रदेश अध्यक्स रक्ष्मकान्थ वाइस पीक अबायान कोई और मतलब में मिकाले लोग लख्नव मेय अट आलजी के जर्वन में मुख्य ओत्ती बनकर पुंसर कल्यान संग् औ wander की नितान रिख्याधाउ तो नीटीन लिया Attack कल्यान संग आलान 21 जन्वरी को लग्नौ में बीजेभी में इस रेलीमे अपने कारे करताउं के साथ के शामिस करनाटक में यदू यरप्पा का सरकार के खलाफाइच से हला बोल यदू यरप्पा के मुख्यमंतरी रहती शुरू जी गई उजनाओं को पंड नहीं मिले से नाराज यदू यदू यरप्पा की बाढ़ी का बदान सबा के बाहर धरना प्रदर्शन यदू यरप्पा के खरीबी माने जाने वाले बीजेपी के तीस और नहिताओं पर गिरी गाज़ पाड़ी ने सभी को दिखाया पाहर का रास्ता बेपी रात दिल्ले के दिल्शाथ गार्डर में दर्दनाथ हादसा महिला सबेग दो बच्चेकार में जंदा चले हादसे में तीन लोग बुरी करद से घायर अपने घर नई सीमापुरी से शादी समाहरों में शामिल होने जामा मस्जच जा रहा था परिवाद रास्ते में चलती हुई कार में लगी आग स्विफ्ट डिजायर कार में सवार थी सभी लोग कार के शीशे तोड़कर सभी को बाहर निकाला गया रहागीरों का अरूप सौ मीटर की दूरी पर फायर रिस्टेशन होने के बाद भी देर से पहुंचे दंदल कर ली बीती शाम दल्ली के सागेद में दो लड़कियों के साथ छेड़ शार के घटना तीन मंचले गरफतार मौल गूम ने आई लड़कियों के साथ नशे में दुद लड़कों ने की छेड़कानी शूर मचाने पर फुलस तवालों ने पकला जारकर्ण के गरवा में संसनी गेज घटना रेप के कोशिश में नाकाम रहने पर नौवे की चात्रा को आरोपियों ने स्कूटर से रॉनदा लड़की को जब रन स्कूटर पर बढ़ा कर भाग रहे थे आरोपियों बदमाशों से बचने के लिए स्कूटर से खूजी थी लड़की आरोपियों के खलाफ अब तक नहीं हुई कोई कार रवाई गुजरात के आनंद में पुलस कॉंस्टेबल की संसनी खायज हत्या दो बदमाशों निमारी गोली फाइरिंग के वक्त अपने एक महिला मित्र के साथ कार में घूमने गया था कॉंस्टेबल पुलस को हत्या के तीछे आपसी रंजिश का शक्त मुंबई में चाकू के वार से घायल शात्रान ने तोड़ा दम संक्या आजशक ने कॉलेज चैंपस में किया था हमला खुद की भी लेली थी जान बंगलोर में पहले टीजमेंटी मुकाबले में पाकिस्तान के हाथों टीम इंडिया को मिली हार हाई पोल्टेज मुकाबले में पाल्जुगट से जीता पाकिस्तान रोमान्चक मुकाबले में आखरी उवर में पाकिस्तान को जीत के लिए चाहिए थे दस रन शुब मलक ने चौथी गेम पर छट्टा लगा कर टीम को दिलाई जीत कौस हारने के बाद पहले बल्ले बाजी करते हुए भारत में पाकिस्तान के सामने रखा था 134 रणों का लक्ष जल्दी में तीन विक्ट कवाने के बाद भी जीता पाकिस्तान पाक की ओर से कप्तान मुहम्मद हफीज और शुब मलक की तूफानी पारी दोनों ने लगाए अर्धिश्य तक बोवने शुबर कुमार की मेहनत पर बाखी के गेंदादों ने फेरा पानी हफीज और शुब मलक के आगे चूटे पसीने रहाणे और गंभीर ने दी ती टीम इंडिया को ठोश शुरुआ दोनों के बीच पहले विकेट के लिए सफ़तर रनों की साज़ दारी बाद में बाखी के बल्ले बादों ने बिगाड़ा खेल रहाणे और गंभीर के आउट होने के बाद आया गए आया राम गया राम वाली स्थी चार और के अंतराल में छे बल्ले बाद प्रॉटे पर विलियंग मैस के रोमान चक दौर में मैदान में शांत भड़े कामरान अक्मल से दोनों की बीच मी जम करता ना तनी अमपायर ने किया बीज बचाओ हार के बाद कफदान धौनी का बयान 10-15 रन पीछे रह गए 144 का स्कूर सेफ होता जड़ेजा से आखरी ओवर कराने पर बोले धौनी नहीं बचा था कोई बिचल दो टी-20 मैचों की सीरीज में पाकिस्तान एक शुनी से आगए दूसरा और आखर मुकाबला 28 गसंबर को एह मैमार में कोहरे के कारण विमान दुर्गटनागर ग्रस्त हादिसे में दोट मौत गस्त धायल सरकारी टेलिविशन के अनुसार धुन्द के कारण पाइलेट को नहीं दिखा रनवे धान के खेज में जागिरा प्लेंज दूर्गटनागर इस विमान एर्बगान कंपनी का हादिसे के वक्त विमान में सवार थे 65 यात्री मित में नए जम्दान पर कराए गए जन्मस्म्रे का विरोज टाहिरा में लोगों ने किया जमकर प्रदेशन क्रिस्मस पर जर्मनी के बर्लिन में बर्फीले पानी में मस्ती लोगों ने सैंटा बनकर आयूजन में लिया हिस्सा कर वादेशन